दोस्तों, भारतीय डाक विभाग में कई पदों पर निकाली गई हैं भर्तियाँ और उनहत्तर हज़ार भर्तियाँ निकाली गई है। इंडियन पोस्ट ऑफिस recruitment है ये, जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो बताते हैं आपको इस नौकरी के बारे में कि कैसे मिलेगी आपको ये नौक, नौकरी और कैसे इसके लिए आपको अप्लाई करना है, सब कुछ पता चलेगा आपको इसी वीडियो में। तो स्वागत करती हूँ आपका RinksChoice चैनल में, आपका स्वागत है। और आप देख रहे हैं RinksChoice चैनल, एक ऐसा चैनल जिस पर मिलती है आपको पूरे भारत में निकलने वाली हर एक सरकारी नौकरी की जानकारी हर रोज़। तो आज मैं फिर से आ गई हूँ आपके लिए एक और सरकारी नौकरी की जानकारी लेकर, जहाँ उनहत्तर हज़ार भर्तियाँ निकाली गई है और पोस्ट ऑफिस की ये भर्ती है। तो आइए बात करते हैं इस भर्ती के बारे में कि कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के लिए लागू किए गए लॉकडाउन के चलते अधिकतर संस्थानों में भर्ती प्रक्रिया थम गई थी। देश में अनलॉक प्रक्रिया शुरू होने के साथ ही जिंदगी पटरी पर लौटने लगी है। इसी बीच भारतीय डाक विभाग ने दसवीं और बारहवीं की कक्षा पास कर चुके युवाओं के लिए कई पदों पर vacancy निकाली है। इन पदों के लिए उनहत्तर हज़ार रुपये तक वेतन दिया जाएगा। भारतीय डाक विभाग postman, mail guard, multitasking staff के कई पदों पर ये भर्तियाँ कर रहा है। डाक विभाग ने इन पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। किस पद के लिए कितनी भर्तियाँ निकाली गई हैं, इसकी जानकारी हम आपको बाद में देंगे। पहले आप ये देख लीजिए कि वेतन अठारह हज़ार से उनहत्तर हज़ार तक किस किस को कैसे मिलेगा। तो पोस्टमैन, मेल गार्ड के पद के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये हर महीने का वेतन दिया जाएगा। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अठारह हज़ार रुपये से छप्पन हज़ार रुपये, छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये प्रति माह तक वेतन मिलेगा। योग्यता की अगर बात करें तो पोस्टमैन मेल गार्ड के पद के लिए आवेदन करने हेतु उम्मीदवार का किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से बारहवीं पास होना ज़रूरी है। उम्र की अगर बात करें तो 18 से 27 वर्ष के बीच होनी चाहिए उम्र। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए पद पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवार का दसवीं कक्षा पास होना ज़रूरी है। आयु सीमा 18 वर्ष के से 25 के बीच होनी चाहिए। आरक्षित वर्गों को अधिकतम आयु सीमा में छूट भी मिलेगी। अप्लाई कैसे करना है? ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने की जो प्रक्रिया है वो 12 अक्टूबर से शुरू हो चुकी है और आप इसको 10 नवंबर तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे भी इसकी डेट एक्सटेंड की जा रही है। सामान्य ओबीसी व आर्थिक कमजोर वर्ग के लिए आवेदन शुल्क है पाँच सौ रुपये, जबकि एस सी एस टी दिव्यांग व सभी महिला उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क सौ रुपये है। इसका भुगतान debit card, credit card, net banking अथवा पोस्ट ऑफिस में कैश देकर ई पेमेंट के जरिए कर सकते हैं। इन पदों के लिए उम्मीदवारों का जो सिलेक्शन है वो लिखित परीक्षा, स्थानीय भाषा परीक्षा और डेटा एंट्री स्किल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। बाकी मैं आपको वेबसाइट लिंक दिखा देती हूँ जो मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। जैसे ही आप उस वेबसाइट लिंक पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको ये खुल जाएगा जिस पर आपको अप्लाई करना है जाकर।
कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी। अगर कुछ भी पूछना चाहें इस भर्ती के बारे में कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वेबसाइट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल गया है दोस्तों, जिस पर क्लिक करते ही आपके सामने सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी और आप खुद क्लिक कर पाएंगे और पूरी इन्फॉर्मेशन खुद पढ़ पाएंगे। तो कैसी लगी आपको जानकारी ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की इन्फॉर्मेशन और सरकारी नौकरियों की जानकारी हम आपके लिए हर रोज़ लेकर आते रहेंगे RinksChoice चैनल पर वीडियो देखने के लिए thank you so much friend.